स्पेशल सी है। आज हम बनाएँगे मशरूम मटर मसाले वाले ऑन तवा। बहुत ही इजी क्विक बनने वाली रेसिपी है। तो जल्द से स्टार्ट करेंगे बनाना। स्टार्ट करेंगे मशरूम मैंने इस तरह से कट कर लिए। थोड़ा सा बटर और थोड़ा सा मैंने लिया है ऑयल। इसमें हम डाल देंगे ये चॉप किया हुआ गार्लिक है। इसको हम हल्का सा ब्राउन कर लेंगे। थोड़ा सा लहसुन कुक हो जाएगा तो ये हम कट किए हुए मशरूम ऐड कर देंगे। इनको भी थोड़ा सा हम 50 परसेंट तक कुक होने देंगे लहसुन के साथ ही। मशरूम को मैंने तवे पे साइड पर कर दिया तो ये है बारीक चॉप किए हुए अनियन।
ये है एक छोटा सा टमाटो ऑयल में बटर में और
इसी बारीक चॉप किया हुआ और इसको भी हम तब तक कुक कर लेंगे जब तक कि ये सॉफ्ट ना हो जाए। मशरूम हम साइड पर ही रहने देंगे ताकि वो धीमे धीमे से कुक होते रहे। इसमें हल्का सा नमक डाल देंगे और ताकि जो कुकिंग प्रोसेस है टमाटोज का वो जल्दी हो जाए तो हल्का सा मैंने इसमें नमक डाल दिया। टमाटो अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं तो अब इसमें मैं डालूँगी थोड़ी सी लाल मिर्ची, हल्दी पाउडर और साथ में इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च और ये है अदरक के टुकड़े। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे बिल्कुल रिचनेस देने के लिए एक से दो चम्मच मलाई के। मशरूम साइड पर मज़ेदार से क्रिस्पी हो रहे हैं। इधर ये हमारा मसाला यमी सा बन गया है। तो अब इसमें बारी है डालने की। बॉइल्ड मटर है मेरे पास, मटर ऐड कर देंगे। अब सब चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। मशरूम भी ले आएँगे अपने पास।
और इनको हम दो से तीन मिनट तक मिक्स करके अच्छे से पकने देंगे। हरा धनिया ऐड कर देंगे, मिक्स कर लेंगे अच्छे से। थोड़ा सा इस टाइम पर हम इसमें डाल देंगे बटर। तो बस झटपट वाला हमारा तवा मटर मसाला मशरूम ड्राई बनकर बिल्कुल रेडी है। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल, बहुत ही मज़ेदार लगता है। आप इसको नान, चपाती किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। तो ट्राई कीजिए इस रेसिपी को, आपको बहुत पसंद आएगी और कमेंट्स में भी ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी फ्रेंड्स कैसी लगी। पसंद आने पर लाइक शेयर भी कीजिए और मेरी नेक्स्ट रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए।